विशेष रूप से नवरात्रि में बनने वाली हलवा, पूड़ी, खीर और हलवाई स्टाइल आलू की सब्ज़ी बहुत ही कम समय और कम टाइम में बना के तैयार कीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बनाएंगे हम यहाँ पर खीर। खीर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक लीटर दूध लिया है और इसे गर्म होने के लिए रख दिया था। तो दूध हमारा गर्म हो गया है। अब यहाँ पर हम एक कटोरी चावल ले रहे हैं और चावल को अच्छे से धोकर हम साफ़ कर लेंगे। तो देखिए मैंने धोकर साफ़ कर लिया है। अब इस खीर में हम इसे डाल देंगे। तो सारे चावल मैंने खीर में डाल दिए हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे चलाते हुए। ये थाली नवरात्रि में कन्या भोज के लिए बनाई जाती है और बहुत ही कम समय में इस थाली को आप बना के तैयार कर सकते हैं घर के सामान में। इसमें ना ही आपको ज़्यादा टाइम लगने वाला है और ना ही ज़्यादा मेहनत करनी है। बहुत ही कम समय में और वो भी घर के सामान से इसे बना के आप तैयार कर सकते हैं। तो खीर में हमारे यहाँ पर उबाल आ गया है। अब इसमें हम थोड़ा सा यहाँ पर नमक डालेंगे। हम जब भी खीर बनाते हैं तो थोड़ा सा नमक उसमें ज़रूर डालते हैं। नमक से इसका टेस्ट अच्छा आता है। अगर आप खीर में नमक डालना पसंद नहीं करते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन हमारे घर में तो कभी भी खीर बनाई जाती है तो इसमें नमक ज़रूर डाला जाता है। अब इसमें मैंने चीनी भी डाल ली है, लेकिन वो मैं शूट करना भूल गई तो आपको दिखा नहीं पाई। अब इसमें किशमिश डाल देती हूँ मैं थोड़े से यहाँ पर, और इन्हें भी हमें अच्छे से मिक्स करना है। तो खीर को अब उबलने देते हैं, तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो इधर मैंने एक कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में यहाँ पर मैं छोटी चम्मच से तीन चम्मच घी डाल रही हूँ। अगर आप बड़ी चम्मच से ले रहे हैं तो एक चम्मच भी डाल सकते हैं। अब घी को अच्छे से हम यहाँ पर गर्म होने देंगे। तो घी हमारा यहाँ पर अच्छे से गर्म हो गया है, आप देख सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे आटा। आटे की जगह आप इसमें सूजी भी डाल सकते हैं, सूजी का भी हलवा बना के तैयार कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर आटे का ही हलवा बना के तैयार कर रही हूँ क्योंकि घर पर रखी सामान से सब कुछ बना रही हूँ, कुछ भी इसमें बाहर का नहीं ला रहे हैं, तो मैं इसमें आटे का ही हलवा बनाऊँगी। आप सूजी के भी बना सकते हैं। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेंगे। गैस की फ्लेम को हमें यहाँ पर मीडियम रखना, हाई नहीं रखना, क्योंकि आटे से बना के तैयार कर रहे हैं तो आटा हमारा जल जाएगा। तो हमें मीडियम फ्लेम पे इसे भूनना है, चलाते जाएंगे और भूनते जाएंगे। जैसे जैसे ये भुनता जाएगा वैसे वैसे अपना कलर ये चेंज हो जाएगा, थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा और इसमें से धीमी धीमी खुशबू आने लगेगी। तो बस चलाते हुए इसे हमें भूनना है। दो से तीन मिनट में ही ये आटा अच्छे से भुन जाता है, ज़्यादा टाइम इसमें भी हमें नहीं लगता है। मैं यहाँ पर थोड़ा सा ही बना के तैयार कर रही हूँ, आप चाहे तो ज़्यादा भी यहाँ पर बना सकते हैं। तो देखिए हमारा जो आटा है वो अच्छे से भुन गया है, इसका कलर भी चेंज हो गया है, आप देख सकते हैं, और इसमें खुशबू भी आने लगी है। अब इसमें हम डालेंगे यहाँ पर पानी। पानी की जगह आप दूध भी डाल सकते हैं, दूध से भी बना सकते हैं।
लेकिन मैं यहाँ पर पानी ही डाल के बना रही हूँ इसे। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। हम ना ही इसकी कोई चाशनी बना रहे हैं, बिना चाशनी के इसे बना के तैयार कर रहे हैं। तो ये बहुत ही कम समय में बन के तैयार होगा। अब इसमें हम ऊपर से क्या डालेंगे, चीनी डाल देते हैं। और चीनी डालकर भी अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है। आप चाहें तो इसमें पहले भी चीनी डाल सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा बाद में डालती हूँ। और चीनी मेल्ट इसमें अपने आप हो जाएगी, इसमें आपको पानी वगैरह कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। जैसे जैसे गर्म होगी तो हलवे में अपने आप मेल्ट होने लगेगी और हलवा थोड़ा इससे पतला भी हो जाएगा। तो मैं अच्छे से इसे चलाते हुए मिक्स करेंगे। अगर हम इस तरीके से हलवा बनाते हैं ना तो कम समय में बनता है, ज़्यादा टाइम हमें इसमें नहीं लगता है। और चाशनी बना के बनाएँगे थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। तो मैंने सोचा है मैं इसे ऐसे ही बना देती हूँ तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा। तो बस चीनी देखिए काफ़ी हद तक इसमें मेल्ट हो रही है। अब धीरे धीरे पूरी मेल्ट हो जाएगी। तो देखिए ये अच्छे से मेल्ट हो गई है और हलवा भी हमारा थोड़ा गीला हो गया है, आप देख सकते हैं। अब जैसे जैसे हम इसे पकाएँगे तो अपने आप गाढ़ा होने लग जाएगा। ये देखिए जैसे जैसे पक रहा है वैसे ही वैसे ये गाढ़ा हो रहा है। तो अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल देती हूँ मैं यहाँ पर। ये मैंने पहले ही घी में भून लिए थे। घी में भूनने से इनका अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें मैं यहाँ पर डालूँगी एक से दो चम्मच थोड़ा सा ऊपर से घी डालेंगे। घी डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो दो चम्मच ही डालनी, उसी चम्मच से, छोटी वाली चम्मच है, और अच्छे से मिक्स करना है हमको। तो हलवा भी हमारा देखिए ऑलमोस्ट बन ही चुका है, कितने जल्दी बन के तैयार हुआ है। दो से तीन मिनट में ही हमने हलवा बना के तैयार कर लिया है। अब गैस को बंद कर देते हैं। इधर खीर की तरफ चलते हैं। तो देखिए खीर हमारी कितनी गाढ़ी हो गई है, यानी चावल हमारे उबल चुके हैं, आप देख सकते हैं। अब इसमें हमें यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स डाल दूँगी मैं। तो यहाँ पर मैंने बादाम लिए ड्राई फ्रूट्स में, आप काजू पिस्ता और कुछ भी इसमें डाल सकते हैं, नारियल का बुरादा भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर पाँच से सात बादाम ली थी और इसे अच्छे से बारीक कट कर लिया था और वो इसमें मैंने डाल दिए। अब दो से तीन इलायची कूट ली थी और उससे कूट कर भी इसमें डाल देंगे हम। अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसे दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे उबल ले देंगे, जिससे क्या जो हमने इलायची डाली ना उसका टेस्ट इसमें अच्छे से आ जाए। ज़्यादा नहीं उबालेंगे क्योंकि हमारे चावल जो है वो उबल चुके हैं। तो बस दो से तीन मिनट ही वो भी लो फ्लेम पे उबालना है। दो से तीन मिनट इन्हें उबाल ले देते हैं। दो से तीन मिनट यहाँ पर हो गए थे तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इधर दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये आलू लिए हैं क्योंकि अब आलू की सब्ज़ी बनाएंगे हम। आलू मैंने पहले ही उबलने के लिए रख दिए थे, तो हमारे आलू जो हैं उबल चुके हैं। अब इन्हें हम छील लेंगे। तो इनके छिलका निकाल लेती हूँ मैं। तो देखिए मैंने छिलका निकाल लिए हैं। अब क्या करेंगे हम, एक कढ़ाई लेंगे और उसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और ऑयल को अच्छे से हमें यहाँ पर गर्म होने देना है। इस सब्ज़ी को हम बिना लहसुन और बिना प्याज के बना के तैयार करेंगे, क्योंकि नवरात्रि के लिए बना रहे हैं, कन्या भोज के लिए, तो इसमें हम लहसुन प्याज का यूज नहीं करेंगे। तो यहाँ पर मैं थोड़ी सी राई ले रही हूँ और राई के साथ ही यहाँ पर थोड़ा सा मैं लूँगी जीरा। जीरा और राइस का ही छौंक लगाएंगे हम इसमें, प्याज लहसुन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। आप प्याज लहसुन की जगह इसमें अदरक कद्दूकस करके डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर सिर्फ जीरा और राई डाली है। अब इसे अच्छे से चटकने देते हैं। इसमें डालेंगे हम यहाँ पर चार से पाँच हरी मिर्च। तो मैंने इसे बारीक कट कर लिया था। इन्हें डालकर भी इसे अच्छे से हमें चलाना है और भूनना है। थोड़ा सी मैंने यहाँ पर हींग ली है। कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं यहाँ पर। तो हींग डालकर भी इन्हें अच्छे से चलाएंगे। अब इसमें मसाले ऐड करूँगी मैं। लाल मिर्च ली है एक चम्मच भर के, एक चम्मच भर के ले रही हूँ हल्दी, और थोड़ा सा यहाँ पर एक चम्मच भर के ही आलू सब्जी मसाला लिया है मैंने ये, क्योंकि आलू की सब्ज़ी बना रहे हैं तो आलू सब्जी मसाला ही मैंने यहाँ पर इसमें डाला है। अब इसमें हम पानी डाल देते हैं और पानी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दूँगी और नमक डालकर भी इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। तो हमारा मसाला यहाँ पर आप देख सकते हैं पक चुका है, इसका ऑयल ऊपर आ गया है। आप देख सकते हैं मसाले की पकने की यही पहचान होती है कि उसमें ऑयल ऊपर आने लगता है। तो जो आलू हमने उबाल कर रखे थे उन आलूओं को हम इसमें डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करते हुए इन्हें हमें मैश कर देना है। तो मैं इस चम्मच से ही मिक्स करते हुए आलू को मैश कर लूँगी। आप चाहें तो पहले से भी मैश करके इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैं साथ में ही मैश कर रही हूँ इन्हें। इस तरीके से हम इन्हें मैश कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सभी आलूओं को मैश कर लिया है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मैं पानी डाल देती हूँ और पानी डालकर इसे उबलने देंगे। तो यहाँ पर मैं दो से तीन कटोरी इसमें पानी डाल रही हूँ और पानी डालकर इसे उबलने के लिए छोड़ देंगे। जब ये उबल के अच्छे से बन जाएगी इसके बाद हम इसे चेक करेंगे। तो पहले मैं इसे मिक्स कर देती हूँ, आलू पानी सभी को मिक्स करने के बाद इसे उबलने के लिए छोड़ दूँगी, ढककर रख देती हूँ। अब देखते हैं तो ये सब्ज़ी हमारी अब बन चुकी है। अब इसमें हम धनिया डालेंगे। तो बारीक काट कर मैं इसमें धनिया डाल देती हूँ और गैस को मैंने यहाँ पर बंद कर दिया है। तो हमारी जो सब्ज़ी है वो आलू की बन के तैयार है, आप देख सकते हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर मैंने यहाँ पर कढ़ाई रख ली है और ऑयल को इसमें गर्म होने दिया है। और पूड़ियों के लिए मैंने आटा पहले से ही लगा लिया था, वो मैंने शूट नहीं किया है क्योंकि वीडियो बड़ी हो जाती तो मैंने वो शूट नहीं किया है। और आटा लगाकर उसकी पूड़ियाँ भी बेल कर यहाँ पर मैंने तैयार कर ली थी। अब इसमें हम कढ़ाई में एक एक करके पूड़ियाँ डालते जाएंगे और उन्हें तल लेंगे। तो यहाँ पर मैं तीन से चार पूड़ियाँ कढ़ाई में डाल रही हूँ, इतनी हमारी कढ़ाई में आ रही हैं तो मैंने चार पूड़ियाँ इसमें डाल दी हैं। अब इन्हें अलटते पलटते हुए हमें फ्राई करना है। तो देखिए बहुत ही अच्छे से और आसानी से ही हो जाती हैं। तो इस तरीके से आप कन्या भोज के लिए बहुत आसानी से थाली तैयार कर सकते हैं। तो पूड़ियाँ जो है हमारी फ्राई हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं। अब इन्हें हम किसी भी बर्तन में निकाल लेंगे। तो मैं झारे से इन्हें निकाल लेती हूँ।
तो सभी पूड़ियों को हम इसी तरीके से निकाल लेंगे और जो बची हुई पूड़ियाँ हैं वो भी हम इसी तरीके से इसमें फ्राई कर लेंगे। अब एक पापड़ ले रही हूँ मैं यहाँ पर और पापड़ को भी हम इसी कढ़ाई में डालकर फ्राई कर लूँगी इस तरीके से दबाते हुए। अब चलिए थाली लगाती हैं कन्याओं के लिए। सबसे पहले हलवा रखेंगे क्योंकि सबसे पहले कन्याओं को मीठा ही भोजन दिया जाता है। हलवा और खीर तो कन्या भोज में ज़रूर करके बनाए जाते हैं, ये दोनों तो ज़रूरी हैं। यहाँ पर मैंने रायता भी बना के तैयार किया है, इसकी भी वीडियो मैंने शूट नहीं की क्योंकि वीडियो बड़ी हो जाती तो मैंने यहाँ पर ये वीडियो शूट नहीं की है। अब जो हमने आलू की सब्ज़ी बना कर रखी थी वो रख देते हैं इसमें, और जो पूड़ियाँ फ्राई करके रखी हैं वो भी रख देते हैं, पापड़ भी रख देते हैं साथ में। कन्याओं को उनको मनपसंद भोजन मिलता है तो वो बहुत ही खुश होती हैं और कन्याओं में तो माता का वास होता है तो हम सभी जानते हैं। फलों में मैंने यहाँ पर केला लिया है, आप कोई भी फल ले सकते हैं, सेब ले लीजिए या फिर अनार ले लीजिए। इस तरीके से कन्या भोजन के लिए थाली तैयार कर सकते हैं। कन्याओं में माता का वास होता है और जब कन्या भोजन करती हैं तो माता बहुत खुश होती हैं और खुश होकर हमें आशीर्वाद भी प्रदान करती हैं। तो आप इस तरह की थाली कन्या भोज के लिए बहुत ही कम समय में, कम टाइम में, कम मेहनत में बना के तैयार कर सकते हैं कन्या भोज के लिए और माता से मनचाहा आशीर्वाद पा सकते हैं। तो एक बार ये थाली ज़रूर बनाएं नवरात्रि के लिए और नवरात्रि की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। राधे राधे।